उंगर शिरी महागड़ी शाय नमा, जै मातादी, राधी राधी दोस्तों कैसे हैं आप सब? दोस्तों नवरात्री चल रहे हैं नवरात्री के नौ दिन मादुर्गा की आराधना के दिन होते हैं इन नौ दिनों में भक्त मातारानी का पूचन करते हैं और ब्रत भी करते हैं मातारानी को प्रसंद करने के लिए इन नौ दिनों में मातारानी की विशेश रूप से उपासन की जाती है देवी भागवत पुराण के अनुसार नवरात्री के दोरान जो भी मातारानी की गुर्पा प्राप्ट कर लेता है उसके लिए जीवन में कुछ भी असंभब नहीं होता मातारानी अपनी भक्तों की सबकष्टों और संकटों से दक्षा करती है और मनुवांचित बर्दान देती है दोस्तों नफरात्री का चौथा दिन मा कुश्मांडा को समर्पित होता है इस दिन मा कुश्मांडा का पूचन किया चाहता है मा कुश्मांडा की पूजा कहने से सिधियां वा निधियां मिलती है निरोगी काया प्राप्त होती है आयू वा यश्मे पढ़ोत्री होती है मा कुश्मांडा की पूजा कहने से बुथी का विकास होता है और हर कारे में सफलता मिलती है इस वार नवरात्री का चोथा दिन 20 अक्टूबर दिन मंगलवार को है इस दिन सौभागय और शोभन योभी बन रहा है जिससे यह दिन और भी खास हो गया है दोस्तों नवरात्री के दिनों में पढ़ने वाले सभी दिनों का विशिश महत्व होता है इन में सबसे ज़्यादा महत्व होता है मंगलवार और शनिवार के दिन का क्योंकि यह दिन बीर बजरंग बली को समर्पित है भगवती दुर्गा और बजरंग बली की पूचा सतियों से एक साथ होती चली आ रही है नवरात्री में माता रानी को प्रसंद करने के लिए कन्या पूचन का बिधान है कन्या पूचन में नो कन्याओं के साथ एक लांगुर का पूचन अवश्य ही किया जाता है वह लांगुर बजरंग बली का ही सरूप होता है बज्रंग बली को ही माता राने के लांगुर माना जाता है शास्तों में बताया गया है कि माता राने को प्रसंद कहने के लिए माता राने की किप्रा प्राप्त कहने के लिए नवरात्री के तोरान बज्रंग बली को प्रसंद कहना और बज्रंग बली की पूचा सेवा करना अति आवश्यक है वैसे तो बज्रंग बली सभी मनुकामनाओं की पूटी करने वाले देव माने जाते हैं उनकी आरातना करना हमेशा शुफ फल्दाई रहता है लेकिन नवरातरी के अपसर पर की गई साथना विशिश फल्दाई होती है हनुमान जी की उपासना से दुख, कलेश, रोग और संकटों का नाश होता है और सुक्सम्रथी का बादान प्राप्त होता है शास्तों में बर्जरंग बली और माता रानी की पूचा आरातना के कई बिथान बताई कए है लेकिन नवरातरी के पावन अपसर पर माता रानी और बर्जरंग बली की क्रपा प्राप्त कहने का शास्तों में एक बहुत ही सहच और सरल उपाई बताया गया है इस उपाई को कहने से बर्जंग बली माता रानी की किरपा से कैसी भी मुश्किल हो उससे छुटकारा प्राप्त किया जा सकता है। साथ ही धन एश्वर्य और सुक्सम्रथी का भी आशिरवात प्राप्त होता है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको शास्तों में बताया गया वही सरल और अच्चुप उपाई बताने जा रहे हैं। अगर आप भी नवरात्रे के इन पावन दिनों में मातारानी और बर्यंग बली का आशिरवात प्राप्त करना चाहते हैं। तो इस उपाई को अवश्य ही करें। दोस्तों उपाई को सही प्रकासे करने के लिए आप मारी इस वीडियो को एंट तक अवश्य ही देखें। अगर आपने हमारी चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और बेल आइकन को हिट अवश्य ही करें। जिससे हमारी सभी नई वीडियो के नूटिफिकेशन आपको फ्री में सबसे पहले मिल पाएं। तो आईए दोस्तों जानते हैं इस अच्चू उपाई के बारे में। दोस्तों यह उपाई आपको रात्री की समय करना है। उपाई करने के लिए अच्छी तरह से मोहाट पैथ होकर सुच्च बस्त धारन करें। इस उपाई को करते समय हो सके तो लाल या केसर या रंगे बस्त पहनें। क्योंकि यह दोनों रंगे बर्जन पली और माता रानी को अतिप्रिया हैं। सुच्च बस्त धारन करने के पश्चात अब अपने मंदर के सामने आसम पिछा कर पैठ जाईए। अब आप एक शुद्धगी का दीपक तैयार करें। अगर शुद्धगी राहूं तो आप मीठा तेल जिसे तिल का तेल कहा जाता है या करवा तेल जिसे सरसो का तेल कहा जाता है का दीपक तैयार करें। दीपक में एक रूई के पाती लगाएं। अगर आपने नवरात्री के दोरान मातारानी की अलग से चौकर एस्थापित की है तो आप इस दीपक को मातारानी की चौकर रखें नहीं तो अपने मंदिर में मातारानी के सामने इस दीपक को रखें दोस्तों अगर आप इस दीपक को मातारानी की चौकी पर रख रहे हैं यानि कि आपने मातारानी की चौकी इस्थापित की है तो आप चौकी पर ही पर्जंग बली की मूर्ती या फिर तस्वीर भी इस्थापित करें आप इस दीपक को सीधे जमीन पर ना रखें दीपक को किसी पातर में रखें या थोड़ी सी कच्चे चावल नीचे रखकर उसके उपर ही आप दीपक रखें दीपक रखने के बाद आप इस दीपक को जलाएं अब आप एक साब़त फूल बाले लॉंग लें ध्यान रखें आपको साबत फूल बाली ही लॉंग लेनी है जो पूजा में इस्तमाल होती है तोटी हुई लॉंग या फिर बिना फूल की लॉंग ना ले अब इस लॉंग को आप माता रानी के सामने माता रानी के चर्णों में रखते हैं अब आप भगवान श्री गनेश को प्रणाम करें माता रानी को प्रणाम करें फिर भगवान श्री राम को प्रणाम करें फिर बजरंग बली को प्रणाम करें आप भगवान जी को माता रानी को आप किसी फल मिष्ठान का भोग लगाए फल मिष्ठान ना हो तो शक्कर का भी लगा सकते हैं लेकिन भोग अवश्य ही लगाएं भोग लगाने के परशात मातारानी के चर्णों में से लौंग को उठा लें इस लौंग को अपने मस्तक से लगाएं अब इस लौंग को आफ दीपक में डाल दें इसके बाद भगवान शिरी गनेश को प्रणाम करें फिर मातुर्का के इस बीच मंत्र का 108 बार जाप करें मंत्र इस प्रकार है ओम एम हिरिम क्लिम चामुंडाय विच्छे दोस्तों नवरात्री के 9 दिन मातुर्का, मालक्ष्मी और मासरस्वती को समर्पित हैं और इस मंत्र का जाप करने से तीनों देवियों की कृपा प्राप्त होती है साथ ही त्रीदेवों का भी आशिरवार प्राप्त होता है इस मंत्र का आपको 108 बार जाप करना है मंत्र का जाप आप उंगलियों पर गिन कर या मिश्री के दाने पर या फिर आप अगर किसी माला पर मंत्रों का जाप करते हैं तो उस माला पर भी इस मंत्र का जाप कर सकते हैं मातारानी के भक्तों को रो जाना है मातारानी के इस मंत्र का जाप आवश्य ही करना चाहिए मातुर्का के इस पीच मंत्र का जाप करने के पश्चात आप बर्जरंग बली के इस मंत्र का 108 बास जाप करें मंत्र इस प्रकार है ओम हनुमन्ते नमा ओम हनुमन्ते नमा दोस्तों बर्जरंग बली के मंत्र का जाप कहने से पहले आप 11 बार राम नाम का जाप अवश्य ही करें क्योंकि भगवान श्री राम की पूजा के बिना बर्जरंग बली की पूजा अधूरी होती है बर्जरंग बली के मंत्र का जाग करने के पश्चार हो सके तो एक बार हनुमान चालिसा का पाठ भी अवच्छे ही करना चाहिए हनुमान चालेशा का पाथ करने से बजरंग बली की कृपा से सबी कष्टों और संकटों से छुटकारा मिलता है इस तरहें माता रानी और बजरंग बली का पूचें करने के पश्चात अब आप हाथ चोड़कर भगवान श्री गणिश, मा दुर्गा और भगवान श्री राम और बजरंग बली को प्रणाम करें और आपकी जो भी समस्या है जो भी परेशानी है पहमाता रानी और बजरंग बली के समक्ष रखें और अपने सभी परिशाने, कश्ट और संकटों को दूर करने की प्रातना करें धन्समन्दी जो भी समस्या है या किसी कारे में रुकावट आ रही है या कोई ऐसी मनुकामना है जो लंबे समय से पूरी नहीं हो पा रही है वह सभी आप माता रानी और पर्जंग बली के समक्ष कहें और सब समस्याओं को दूर करने की प्रातना करें दोस्तों शास्तों में बताया गया नवरात्री के दोरान माता राने और परजंग बली का आश्रवार प्राप्त करने का ये सबसे सरल और अचुक उपाय है इस उपाय को करने से माता राने और परजंग बली की असें कृपा प्राप्त होती है जीवन में आ रही तमाम तरहें की परिशानियों का अंत हो जाता है धन सम्रथी में ब्रथी होती है, धन सम्मंधी समस्याएं दूर हो जाती है, दुर भागे सौभागे में बदल जाता है शास्तों में बताया गया है नवरात्री के दौरान जिन ही माताराने की किरपा प्राप्त हो जाती है उनके लिए जीवन में कुछ भी असंभव नहीं है इसलिए माता राने की कृपा प्राप्त करने के लिए आप इस उपाई को अवश्य ही करें दोस्तों इस उपाई को करते समय आपको इस बात का विशिष ठैन दखना है कि पूचन के दौरान दीपक जलता रहना चाहिए यानि कि दीपक में इतना घी और तेल होना चाहिए कि लिए पूचन के दौरान बुझे नहीं और पूचन पूर्ण होने के बाद आपको इस दीपक से माता रानी की और बर्जंग बली की आर्थे भी अवश्य ही उतारने हैं तभी आपका यह उपाई सफल होगा और शुफल प्रतान करेगा दोस्तों उपाई करने के पश्चाथ आप राध भर दीपक को भही माता रानी के सामने ऐसे ही रखा रहने दें और अगले दिपक में से लॉंग निकार कर आप इसे शुद्ध बहते हुए जल में पिसरजित कर दें शुद्ध भेते होई चल का इस तो आपके घर के आसपास ना हो तो आप इस लौंग को किसी साफ इस्थान पर किसी गमले में या किसी पेड़ पौधे की जर में मिट्टी खोद कर वहाँ पर इसे गार दें अगर आपके हां बजरंग पली की कोई प्रत्मा या तस्बीर ना हो तो भी आप माता रानी के सामने इस दीपक को चला कर मनहीमन बजरंग पली का इसमरन कर इस उपाई को कर सकते हैं दोस्तों नवरात्री के पावन पर पर इस उपाई को अवश्य ही करें और इस से लाहब प्राप्त करें उमीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो कि लाइप करें हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और इस्तितारों में ज़ादग से जढ़ शेयर करें जिस से भेल भी इसका लाव उठा सकें हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक्स फॉर वचिंग राधी राधी जै मात राधी